तेरी खुशबू और तेरी सांसें, कतरा कतरा सब भुलाएंगे।
तो दोस्तों अगर आप भी अपने मोबाइल फोन से अपने फोटो के साथ या फिर किसी के भी फोटो के साथ इस तरह का ट्रेंडिंग स्टेटस वीडियो एडिट करना चाहते हो, बनाना चाहते हो, तो इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिएगा, क्योंकि वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग एंड नॉलेजेबल होने वाली है। तो चलिए दोस्तों बिना किसी बकवास के आज की इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। उससे पहले अपने भाई का नाम जान लीजिए, मेरा नाम है घनश्याम और स्वागत करता हूं आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल Technical Ghannu में। और दोस्तों अगर अभी तक आप मुझे Instagram पर फॉलो नहीं किए हो तो कर लीजिएगा, यूजर नेम है घनश्याम जी वन टू थ्री, या फिर नहीं तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, क्योंकि हमेशा मैं आप लोगों से वहां पर बात करता ही रहता हूं और आपके पास जो मटेरियल नहीं होता है वो मैं आपके पास भेज देता हूं। तो चलिए दोस्तों चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पर।
तो दोस्तों फाइनली मैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर आ गया हूँ। तो सबसे पहले आप लोगों को एक एप्लीकेशन का जरूरत पड़ जाएगा जिसका नाम है kinemaster. तो वो आप लोगों को प्ले स्टोर पर मिल जाएगा या फिर नहीं तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, वहाँ से भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। और डाउनलोड करने के बाद सिंपली ओपन कर लेना है। एंड ओपन करने के बाद यहाँ पर प्लस वाला आइकन दिखाई दे देगा क्रिएट न्यू का, उस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद थ्री बाय फोर वाले रेशियो को सेलेक्ट कर लेना है और नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। और दोस्तों यहाँ पर मैं एक Background image को ऐड कर रहा हूँ, तो उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, वहाँ से आप लोग भी डाउनलोड कर लीजिएगा। और इस वाले Background image को यहाँ पर ऐड कर लीजिएगा। उसके बाद ऊपर से कट कर देना है। Background image पर क्लिक करके सबसे पहले Background image की ड्यूरेशन को आप लोग को बढ़ा देना है। दोस्तों आप जितनी देर तक का स्टेटस वीडियो बनाना चाहते हो उतने देर तक Background image की ड्यूरेशन को बढ़ा देना है। उसके बाद ऊपर से सही कर देना है, शुरुआत में आ जाना है, लेयर पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक कर लेना है। और दोस्तों आप अपना जिस भी फोटो को इस स्टेटस वीडियो में ऐड करना चाहते हो, सेट करना चाहते हो, उस वाले फोटो को यहाँ पर ऐड कर लीजिएगा। साथ ही आप लोग को एक बात का ध्यान भी रखना होगा, आप जिस भी फोटो को इस स्टेटस वीडियो में ऐड कीजिएगा, सेट कीजिएगा, उस फोटो के बैकग्राउंड को पहले ही रिमूव करके रख लेना है। दोस्तों अगर आपको अपने फोटो के बैकग्राउंड को रिमूव करना नहीं आता है तो इस पर मैं एक फुल वीडियो बना दिया हूँ और उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ। तो इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग उस वीडियो को भी जा करके देख लीजिएगा और अपने फोटो के बैकग्राउंड को रिमूव करके यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा।
उसके बाद सबसे पहले आप लोग को यहाँ पर अपने फ़ोटो के साइज़ को यहाँ पर कुछ इतना बढ़ा देना है, कुछ इतना, कुछ इतना, और इसको यहाँ पर आप लोग को रख देना है यहाँ पर। उसके बाद सिंपली आप लोग को अपने फ़ोटो के ड्यूरेशन को यहाँ पर फुल कर देना है, जितनी देर तक Background image का ड्यूरेशन रहेगा उतनी देर तक। उसके बाद ऊपर से सही कर देना है Background image पर क्लिक करके आप लोग को सबसे पहले इसके विग्नेट को यहाँ पर ऑन कर देना है। उसके बाद आप लोग को इसके एडजस्टमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और ऊपर में जो यहाँ पर ब्राइटनेस का ऑप्शन आप लोग को दिखाई दे देगा, तो सबसे पहले इसके ब्राइटनेस को भी यहाँ पर कम कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं इसके ब्राइटनेस को माइनस एट्टी पर रख लेता हूँ, आप अपने हिसाब से कम कर लीजिएगा। उसके बाद आप लोग को नीचे चलाना इसके हुई वाले ऑप्शन पर और अपने कपड़े के कलर के हिसाब से यहाँ पर इसके कलर को यहाँ पर मैच कर लेना है अपने कपड़े के कलर के हिसाब से। उसके बाद ऊपर से सही कर देना है, शुरुआत में आ जाना है, लेयर पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक कर लेना है। और दोस्तों यहाँ पर मैं एक बॉर्डर फ्रेम वाले इमेज को ऐड कर रहा हूँ, तो उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, वहाँ से आप लोग भी डाउनलोड कर लीजिएगा और उस फ्रेम के भी बैकग्राउंड को रिमूव करके यहाँ पर ऐड कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों सबसे पहले आप लोग को इस फ्रेम के साइज को यहाँ पर कुछ इतना बढ़ा देना है, कुछ इतना। उसके बाद इसको यहाँ पर आप लोग को पूरे अच्छे तरीके से कुछ इस प्रकार से एडजस्ट कर लेना है, कुछ इस प्रकार से। उसके बाद सिंपली आप लोग को इसकी भी ड्यूरेशन को फुल कर देना है, जितनी देर तक Background image का ड्यूरेशन रहेगा उतनी देर तक। उसके बाद नीचे चले आना है आप लोग को इसके एडजस्टमेंट वाले ऑप्शन पर, फिर से नीचे चले आना है आप लोग को इसके भी हुई वाले ऑप्शन पर और इसके भी कलर को यहाँ पर आप लोग को अपने कपड़े के हिसाब से यहाँ पर मैचिंग कलर कर लेना है, मैचिंग कलर। उसके बाद ऊपर से सही कर देना है, शुरुआत में आ जाना है, लेयर पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक कर लेना है। और दोस्तों यहाँ पर मैं एक Template Video को ऐड कर रहा हूँ, तो उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, वहाँ से आप लोग भी डाउनलोड कर लीजिएगा और यहाँ पर इस वाले Template Video को ऐड कर लीजिएगा, यहाँ पर इस टेम्पलेट को ऐड कर लीजिएगा। उसके बाद सबसे पहले आप लोग को इसके साइज को कुछ इतना बढ़ा देना है, कुछ इतना फुल। उसके बाद इसको यहाँ पर आप लोग को इस टेम्पलेट को साइड में यहाँ पर रखना है, यहाँ पर, यहाँ पर। उसके बाद सिंपली आप लोग को इसके साउंड पर क्लिक करके इस पर टैप करके पहले इसके साउंड को म्यूट कर देना है, ऊपर से सही कर देना है। फिर से एक बार इस Template Video पर क्लिक करके आप लोग को नीचे चलाना है इसके भी ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पर और स्क्रीन को सेलेक्ट करके ऊपर से सही कर देना है। और सही करने के बाद फिर से एक बार इस Template Video पर क्लिक करना है। आप लोग को नीचे चलाना है इसके भी एडजस्टमेंट वाले ऑप्शन पर, फिर से नीचे चलाना है इसके हुई वाले ऑप्शन पर और इसके भी कलर को यहाँ पर आप लोग को अपने कपड़े के कलर के हिसाब से पहले मैच कर लेना है, अपने कपड़े के कलर के हिसाब से। उसके बाद ऊपर से सही कर देना है, लेयर पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक कर लेना है।
और दोस्तों यहाँ पर मैं एक लिरिक्स टेम्पलेट वीडियो को ऐड कर रहा हूँ, तो उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, वहाँ से आप लोग भी डाउनलोड कर लीजिएगा और यहाँ पर इस वाले लिरिक्स टेम्पलेट वीडियो को ऐड कर लीजिएगा। या फिर दोस्तों अगर आप किसी दूसरे लिरिक्स टेम्पलेट वीडियो को इस स्टेटस वीडियो में ऐड करना चाहते हो, सेट करना चाहते हो, तो उस वाले लिरिक्स टेम्पलेट वीडियो को यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों आप लोग को एक बात का ध्यान रखना होगा, आप जिस भी लिरिक्स टेम्पलेट वीडियो को इस स्टेटस वीडियो में ऐड कीजिएगा, सेट कीजिएगा, उस लिरिक्स टेम्पलेट वीडियो का बैकग्राउंड कुछ इस प्रकार से यहाँ पर ब्लैक ही होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर अपने लिरिक्स टेम्पलेट वीडियो को सेलेक्ट कर लेना है और सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों सिंपली आप लोग को सबसे पहले नीचे चले आना है इसके ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पर, स्क्रीन को सेलेक्ट करके सिंपली इसके यहाँ पर इस लिरिक्स टेम्पलेट वीडियो को इसके साइज को यहाँ पर थोड़ा सा कम करके एडजस्ट करके यहाँ पर आप लोग को कुछ इस प्रकार से यहाँ पर रख देना है, यहाँ पर, यहाँ पर। उसके बाद ऊपर से सही कर देना है। फिर से एक बार इस लिरिक्स टेम्पलेट वीडियो पर क्लिक करके आप लोग को नीचे चले आना है इसके भी यहाँ पर एडजस्टमेंट वाले ऑप्शन पर, फिर से नीचे चले आना है इसके भी हुई वाले ऑप्शन पर और इसके भी कलर को आप लोग को यहाँ पर मैचिंग कलर रख लेना है, मैचिंग कलर। उसके बाद ऊपर से सही कर देना है। फिर से एक बार इस लिरिक्स टेम्पलेट वीडियो पर क्लिक करके थ्री डॉट पर क्लिक करके सेंड टू बैक वाले ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक कर देना है, सेंड टू बैक वाले ऑप्शन पर। उसके बाद ऊपर से सही कर देना है। सही करने के बाद दोस्तों सिंपली आप लोग को एक बार अपने फ़ोटो पर क्लिक करना है और अपने फ़ोटो को यहाँ पर आप लोग को पूरे अच्छे तरीके से यहाँ पर एडजस्ट कर लेना है, पूरे अच्छे तरीके से, पूरे अच्छे तरीके से। उसके बाद ऊपर से सही कर देना है। शुरुआत में आ जाना है, लेयर पर क्लिक करके सेकेंड नंबर वाला ऑप्शन इफेक्ट पर क्लिक कर लेना है और बेसिक इफेक्ट्स पर क्लिक करके फर्स्ट वाले ब्लर को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है, फर्स्ट वाले ब्लर को। उसके बाद इसके साइज को यहाँ पर फुल कर देना है, फुल। थ्री डॉट पर क्लिक करके सेंड टू बैक वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, ऊपर से सही कर देना है। और सही करने के बाद दोस्तों सिंपली आप लोग को इस ब्लर के भी यहाँ पर ड्यूरेशन को फुल कर देना है, फुल, जितनी देर तक का Background image रहेगा उतनी देर तक। उसके बाद ऊपर से सही कर देना है और सही करने के बाद फाइनली आपका स्टेटस वीडियो बन करके तैयार हो जाएगा। तो चलिए मैं आप लोगों को एक बार प्ले करके दिखा देता हूँ।
तेरी खुशबू और तेरी सांसें, कतरा कतरा सब भुलाएंगे।
उसके बाद इस स्टेटस वीडियो को अपने मोबाइल फ़ोन में सेव करने के लिए आप लोग को शेयर वाले आइकन पर क्लिक कर देना है एंड यहाँ पर क्वालिटी में 720p या फिर नहीं तो 1080p को सेलेक्ट कर लेना है। फ्रेम रेट में 30 को सेलेक्ट करके यहाँ पर इसको अपने हिसाब से रखना है और सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है।
और दोस्तों यहाँ पर आप लोग को कुछ देर वेट कर लेना है। कुछ देर के बाद आपका ये वीडियो एक्सपर्ट होकर के आपके मोबाइल फ़ोन में सेव हो जाएगा। उसके बाद आपका मन जहाँ पर होता है वहाँ पर इस वीडियो को शेयर कीजिए, जहाँ पर स्टेटस में मन होता है वहाँ पर स्टेटस में इस वीडियो को लगा लीजिए।
तो दोस्तों I hope कि आप लोग को आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe नहीं किए हैं तो Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट तो कर ही लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इस चैनल पर मैं इसी तरह के new new knowledgeable video, interesting video and editing से रिलेटेड वीडियो लेकर के आता ही रहता हूँ। और दोस्तों अगर आप भी मुझसे बात करना चाहते हो या फिर आपको एडिटिंग से रिलेटेड किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम हो, डाउट हो, तो आप मुझे Instagram पर मैसेज कीजिएगा, मैं आपके मैसेज को पढ़ करके आपको जरूर से जरूर Reply दे दूंगा। दोस्तों Instagram का यूजर नेम है घनश्याम जी वन टू थ्री, या फिर नहीं तो लिंक वहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, तो जाइए और फॉलो करके मैसेज कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, किसी और मजेदार वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।